नमस्कार दोस्तों, मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को जो है Australia जाना है, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि सर Australia का visa चाहिए, Australia का visa का कितना खर्चा आएगा, या फिर बहुत सारे लोग डीएम आकर के यानी कि WhatsApp पे आकर के भी मुझसे पूछते हैं कि सर Australia जाने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा। तो इससे मुझे पता चलता है कि अक्सर जो है लोग Australia जाने के बारे में सोच रहे होते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आप अगर Australia जाना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट visa कौन सा है? नहीं पता होगा दोस्तों। आप में से बहुत सारे लोग जो हैं थोड़े से कम पढ़े लिखे हैं, जिन, जिसकी वजह से वो ज्यादा अच्छी तरीके से research वगैरह भी नहीं कर पाते हैं, और जो वो सुनते हैं वो सुनी हुई बातों में आ जाते हैं और उनको लगता है कि नहीं भैया इस तरीके से visa मिल सकता है। तो सुनी हुई बातों में नहीं आना है। आप हमारे channel को सब्सक्राइब कीजिए जल्दी से जल्दी, क्योंकि हमारे channel पे जो है आपको ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी दोस्तों। जो चीजें आपके लिए जरूरी होंगी सिर्फ वही चीजें बताऊंगा, इधर उधर की ज्यादा बातें नहीं करूंगा, ठीक है। अगर आप Australia का सही visa पाना चाहते हैं तो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप अपने visa के बारे में जानकारी ले सकते हैं दोस्तों, कि कौन सा visa आपके लिए है या फिर आपको कौन सा visa लेकर के Australia जाना चाहिए। ये सारी की सारी जानकारी आप ले सकते हैं ऑनलाइन गूगल पे जाकर के। गूगल पे जाना है, गूगल पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहां पर ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाकर के हम ये वाला ऑप्शन खोलेंगे, explore visa options for working in Australia. अगर आप Australia में काम करना चाहते हैं तो यहां पर visa ऑप्शंस एक्सप्लोर कर सकते हैं दोस्तों, यानी कि आप अपने लिए जो है visa ऑप्शंस चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से visa ऑप्शंस आपको मिल सकते हैं और उसके अकॉर्डिंगली जो है उस visa के रिक्वायरमेंट्स चेक करके जो है फिर visa के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर इतना सब कुछ नहीं पता है आपको तो ये वीडियो देखो ना, सब कुछ पता चल जाएगा आपको, सारी की सारी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। बस एंड तक बने रहना। यहां पर देखेंगे अगर आप तो एक ऑप्शन है what kind of work will you do, आप किस तरीके का काम करने के लिए जा रहे हैं। सबसे जरूरी चीज है भैया, आप लेबर का काम करने जा रहे हैं, आप एक प्रोफेशनल का काम करने जा रहे हैं, research करने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, कौन सा काम है, तो वो यहां पर जो आपको ऑप्शंस है वो आप दिखा, आपको बताता हूं दोस्तों। यहां पर लिखा हुआ है एयर और सी क्रू, यानी कि पानी वाले जहाज या फिर हवाई वाले जहाज का काम करने के लिए जा रहे हैं आप, उसके क्रू में काम करने के लिए जा रहे हैं। अगर उसमें करने जा रहे हैं तो आपको जो उस वाले ऑप्शन पे टिक करना है और नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिया दोस्तों, उस पर क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। जो भी visa आपके लिए बेहतर होगा वो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। नीचे आएगा अटेंड और work at a special event और एक्टिविटी। कुछ लोग जो है कोई इवेंट अटेंड करने के लिए जाते हैं। सपोज आप किसी कंपनी में काम करते हो इंडिया में, इंडिया की कंपनी का ब्रांच जो है Australia में भी है, तो आप कोई इवेंट अटेंड करने के लिए जा रहे हो या फिर आपका जो है कोई प्रोजेक्ट वहां पर है Australia में, उसको हैंडल करने के लिए जा रहे हो, तो आप ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और इसके अकॉर्डिंगली आपको जो भी visa बताया जाएगा वो visa लेकर के जा सकते हैं दोस्तों। तीसरा ऑप्शन क्या है, बिजनेस और इन्वेस्टमेंट। अगर बिजनेस के पर्पज से जा रहे हो, इन्वेस्टमेंट के पर्पज से जा रहे हो, तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करो और जो भी आपके सामने visa ऑप्शन आते हैं उसको एक्सप्लोर करके अपने लिए एक बढ़िया visa ले लो, ठीक है। अगर आप फॉरेन गवर्नमेंट या फिर फॉरेन लैंग्वेज पढ़ाने के लिए जा रहे हो या फिर डोमेस्टिक वर्क करने के लिए जा रहे हो, डिप्लोमेट सरकारी रिलेटेड काम अगर करने जा रहे हो दोस्तों, तो आपको जो है चौथा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद research प्रोजेक्ट के लिए भी एक ऑप्शन है। उसके बाद post study work training internship, आप पढ़ाई के बाद वर्क ट्रेनिंग करने या फिर इंटर्नशिप के लिए जा रहे हो, आपको कहीं से इंटर्नशिप मिली है उसके लिए जा रहे हो, तो उसके लिए भी एक ऑप्शन है। उसके बाद अगर आप एक स्किल्ड वर्कर हो या फिर एक हाईली स्पेशलाइज्ड वर्कर हो, स्किल्ड वर्कर में आते हैं ट्रेडर्स, सॉरी वेल्डर्स और यहां पर इलेक्ट्रीशियंस और प्लम्बर्स, ये सब जो है स्किल्ड वर्कर होते हैं, स्किल्ड काम करते हैं जो, ठीक है।
या फिर हाईली स्पेशलाइज्ड वर्कर कौन होते हैं? वो होते हैं जो बहुत ज्यादा पढ़े लिखे हैं, ठीक है, बहुत आ, किसी चीज में स्पेशलिस्ट ले रखी है उन्होंने। अगर आप एक सर्जन हैं या डेंटिस्ट हैं तो आप हाईली स्पेशलाइज्ड वर्क में आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद वर्किंग हॉलीडे और सीजनल वर्क, सीजनल वर्क करने के लिए जाना चाहते हैं या फिर वर्किंग हॉलीडे काम करने के लिए जाना चाहते हैं तो ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यूथ स्कूल और स्टाफ एक्सचेंज प्रोग्राम, यानी कि स्टाफ एक्सचेंज प्रोग्राम चलता है, यानी कि यहाँ का स्टाफ उधर जाएगा, उधर का स्टाफ इधर आएगा, तो ऐसा भी प्रोग्राम होता है दोस्तों, वो भी ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन जो है पाम स्कीम, पाम स्कीम में जो है आप जाकर Australia में काम कर सकते हैं दोस्तों कुछ स्पेसिफाइड इंडस्ट्री में, ठीक है। लेकिन ये पाम स्कीम जो है कुछ ही देशों के लिए लागू होता है, वो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो वो भी आप गूगल पे जाकर के चेक कर सकते हैं। तो ये कुछ ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं दोस्तों। यहां पर हमें कौन सा सिलेक्ट करना है, स्किल्ड या फिर हाईली स्पेशलाइज्ड वर्क, ठीक है। आपको जो है मोस्टली वीजा इसी ऑप्शन में मिलेंगे दोस्तों। यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर अब आपसे पूछा जा रहा है कि भैया कितने दिनों के लिए रुकना चाहते हो, अलग अलग वैलिडिटी है, तीन महीने, पांच साल या हमेशा के लिए, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहां पर भैया कि अप टू पांच साल, कम से कम मेरे को पांच साल रहना है, मतलब तीन से पांच सालों तक के लिए रहना चाहता हूं, ठीक है, उससे ज्यादा नहीं रहना चाहता हूं। तो यहां पर आपको पास जो है ऑप्शन आएगा टेम्पररी skills shortage visa, पहला ऑप्शन आपको दिया जा रहा है दोस्तों, ये वीजा आपके लिए बेस्ट हो सकता है। दूसरा स्किल्ड रीजनल प्रोविजनल वीजा, ठीक है। उसके बाद तीसरा वीजा क्या है, स्किल्ड वर्क रीजनल वीजा, ठीक है। उसके बाद चौथा ऑप्शन क्या है, skilled employer sponsored regional provisional visa, ठीक है। ये चार तरीके के वीजा जो है आपको बताए जा रहे हैं दोस्तों, ये चार ऑप्शंस आपको दिए जा रहे हैं और यहां पर लिखा हुआ भी है कि here are four visas that match your criteria. ये चार वीजा है ऐसे हैं जिन, जिनसे जो आपका क्राइटेरिया मैच हो रहा है। तो मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, मेरा पर्सनल experience जो है आपके लिए सबसे बेस्ट वीजा है टेम्पररी skills shortage visa, जिसे सब क्लास 482 वीजा कहते हैं दोस्तों। इस वीजा के तहत जो है आपको स्पॉन्सरशिप भी मिल सकती है और आपको कंपनी अपना खर्चा देकर के बुलाएगी वहां पर और जो है आपको काम करने के लिए बोलेगी, ठीक है। तो इसमें आपका खर्चा भी बचेगा, आपको जो है रिलोकेशन का पैसा भी मिल सकता है, अकोमोडेशन, फूड वगैरह सब चीज का पैसा मिल सकता है दोस्तों। इसकी वैलिडिटी जो है चार सालों तक के लिए होती है, आप चार सालों तक के लिए वहां रह करके काम कर सकते हैं। इसका मतलब वीजा फीस जो है दोस्तों बारह सौ नब्बे ऑस्ट्रेलियन डॉलर्स होता है। प्रोसेसिंग टाइम जो है ऊपर नीचे होते रहता है। इस, इस वीजा के तहत जो है आप वहां पर अप्रूव्ड स्पॉन्सर के अंडर काम करते हैं, ठीक है, और अच्छे खासे पैसे कमाने का आपको जो है मौका मिलता है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने लिए वीजा सिलेक्ट कर सकते हैं। पढ़ाई कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड भी वीजा सिलेक्ट कर सकते हैं, काम करने जाना चाहते हैं तो अलग अलग मैंने आपको ऑप्शंस दे दिए। यहां पर ये वीजा के बारे में अगर आप ज्यादा जानकारी लेना चाहते हैं ओपन करिए। ओपन करने के बाद जो है यहाँ पर आपको सब कुछ बताया जाएगा भैया कि क्या है क्या नहीं है, कैसे स्टे कर सकते हैं इस वीजा के अंदर, क्या क्या कर सकते हैं, कौन कौन सा स्ट्रीम इसके अंदर आता है, और वो सारी की सारी जानकारी लेकर के जो दोस्तों आप वीजा के बारे में जान सकते हैं और फिर उसी के बाद जो है आप अप्लाई करना चालू कर सकते हैं। तो बेसिक एक आइडिया दे देता हूं, अगर आप 482 वीजा लेना चाहते हैं ना दोस्तों, टेम्पररी skills shortage visa लेना चाहते हैं, तो आपको जो है अपने लिए एक स्पॉन्सरशिप जॉब ढूंढनी पड़ेगी। एक अप्रूव्ड स्पॉन्सर के अंडर स्पॉन्सरशिप जॉब ढूंढिए, अगर जॉब मिल जाती है तो उसके अंडर जॉब अप्लाई करके आप Australia जा सकते हैं दोस्तों। जॉब अगर आपको मिलती है तो आपको जो है ऑफर लेटर मिलता है कंपनी की तरफ से। ऑफर लेटर के साथ साथ आपको वीजा स्पॉन्सरशिप भी देती कंपनी और बोलती है कि भैया आओ खर्चा हम देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पार्शियल स्पॉन्सरशिप या फिर फुली स्पॉन्सरशिप मिल सकती है दोस्तों कंपनी की तरफ से, अगर आप 482 वीजा के तहत जाते हैं या फिर 482 वीजा के तहत आपको जॉब मिलती है तो। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आपको अगर नहीं पता था कि आपके लिए कौन सा बेस्ट वीजा है दोस्तों, तो मेरा मकसद आज का तो पूरा हो गया है। मैंने आपको बता दिया है कि आपके लिए कौन सा बेस्ट वीजा है। अब आप पे डिपेंड करता है दोस्तों कि कितनी जल्दी से जल्दी जो है आप इस वीजा के लिए अप्लाई करना चालू करते हैं। देखो, वीजा के लिए अप्लाई करना है तो पहला प्रोसेस क्या है, सीवी Cover Letter बनाओ, उसके बाद जॉब अप्लाई करो, जॉब मिलेगी तब जाके वीजा मिलेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सीवी Cover Letter बनाना है और जॉब अप्लाई करना चालू करना है। दोस्तों जॉब अप्लाई करने से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, आप जाकर के वो चैनल चेकआउट कीजिए और वहां पर जो है ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो मिलेगी, वीजा स्पॉन्सरशिप, जॉब ढूंढने की या फिर कंपनीज ढूंढने की वीडियोस, हर टाइप की वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगी दोस्तों। और उन जॉब्स और कंपनीज में जो है आप अप्लाई कर सकते हैं बहुत आसानी से। एक सीवी Cover Letter बना के, सीवी Cover Letter नहीं है तो नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर हमें आज ही कॉन्टैक्ट करें और हमसे अपना सीवी Cover Letter बनवाएं और जॉब अप्लाई करना चालू करें दोस्तों। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।